हेलो फ्रेंड्स, गैस भट्टी में नोजल कितने प्रकार का होता है और ये क्या काम करता है, पूरी जानकारी इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप देने वाले हैं। वीडियो को शुरू से अंत तक देखते रहिए। अगर आप इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही बेल आइकन को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर दीजिए ताकि हमारे आने वाली हर वीडियो की लेटेस्ट जानकारी आपको सबसे पहले मिल सके। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप टेक वीडियोस देखना पसंद करते हैं तो आप हमारे जो Second Channel है उसे आप सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। उसका लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूं, जाके अभी उसे ज़रूर से सब्सक्राइब कीजिए। सबसे पहले हम बात करें कि Jet जो है कितने नंबर का आता है, तो Jet जो है बेसिकली नॉर्मल वाले भट्टी में ये चार नंबर का आता है। तो सभी नंबर को हम एक एक करके बता देते हैं। तो सबसे पहला जो आता है वो 120 नंबर का आता है, दूसरा 150 नंबर का, तीसरा 180 नंबर का, चौथा 210 नंबर का। तो ये चार नंबर का जो है Jet जो है वो नॉर्मल भट्टी के लिए आता है। अब बात करते हैं कि इन सभी Jet में क्या अंतर है, नंबर का ही क्यों आता है। तो यहाँ पे हम बता दें कि सभी Jet का जो हॉल है वो जैसे जैसे नंबर बढ़ता है वैसे वैसे हॉल का भी साइज यहाँ पे बड़ा आपको देखने को मिलेगा। तो हम यहाँ पे दिखाना चाहते हैं, इस Jet का जो हॉल है वो छोटा है और इस हॉल की बात करें तो इस इस Jet का जो हॉल है वो देख सकते हैं बड़ा है। कम नंबर का हॉल छोटा है और ज़्यादा नंबर का हॉल बड़ा है। तो उसी प्रकार जैसे जैसे हम नंबर बढ़ाते जाएंगे उस तरह से हॉल जो है का हॉल का साइज बढ़ते जाएगा। तो इससे क्या होता है, इससे ये होता है कि जितना बड़ा हॉल होगा गैस की मात्रा बर्नर तक जो है उतना ज़्यादा पहुंचेगी। अब हम बात करते हैं कि Jet क्या काम करता है। तो Jet जो है बेसिकली किसी भी भट्टी में या चूल्हे में सही मात्रा में गैस को बर्नर तक पहुंचाने का काम करता है। Jet का और भी काम होता है, जैसे कि अगर आपका भट्टी का या किसी भी चूल्हे का लो कम हो गया है या ज़्यादा हो गया तो उसको मेंटेन करने में या कम या ज़्यादा करने में भी इसका उपयोग किया जाता है। तो ये काम होता है किसी भी नोजल या Jet का। उम्मीद है दोस्तों कि आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अगर आप चाहते हैं कि मैं भट्टी रिपेयर करने वाला वीडियो लाऊं तो हमें कमेंट करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।